Hello friends, welcome back to Chawla Mantra YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ पोस्ट को सात सौ पचानवे ये एग्जाम हुआ था तेरह दिसंबर 2020 को, तो इसमें जो जीके क्वेश्चन पूछे गए थे तो वो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो सबसे पहले हम करेंगे टीजीटी आर्ट्स का मेडिकल, नॉन मेडिकल, शास्त्री, एलटी के जो बचेंगे, जेवीटी वगैरह के, वो जल्द ही आपको नेक्स्ट वीडियो देखने को मिलेगी। तो फ्रेंड्स, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। और चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं यहाँ पे पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है यहाँ पे फ्रेंड्स, हिमाचल प्रदेश इसके बीच स्थित है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स इन्होंने ऑप्शन दिए है ए बी सी। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो है आपका ऑप्शन ए, तीस डिग्री बाईस से ले बाईस से तैंतीस डिग्री बारह उत्तरी अक्षांश और पचहत्तर डिग्री सैंतालीस से उनासी डिग्री चार पूर्वी देशांतर में। तो फ्रेंड्स ये आपको आगे भी टेस्ट में पूछे जा सकते हैं, तो प्लीज़ आप नोट्स भी बना सकते हैं और ऐसे भी आप पढ़ सकते हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये मैंने पहले वाली वीडियो में करवाया था, हिमाचल प्रदेश के किस वर्ष में पार्ट सी राज्य बना? ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका आंसर रहेगा फ्रेंड्स उन्नीस सौ इकहत्तर। आपने लिख लेना फ्रेंड्स साथ साथ में, उन्नीस सौ इकहत्तर में ये बना था। ठीक है, सी राज्य का दर्जा इसको मिला था। ऐसे भी क्वेश्चन घुमा के आ सकता है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, चंद्रकूप झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर रहेगा चंबा। जो चंद्रकूप झील है फ्रेंड्स वो आपके डिस्ट्रिक्ट चंबा में स्थित है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर छठा, मारकंडा नदी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में बहती है? तो इसका आंसर रहेगा फ्रेंड्स सिरमौर जिले में। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, मुकिला हिम नदी हिमाचल प्रदेश के हिमनदी किस घाटी में स्थित है? जो मुकिला है यह है फ्रेंड्स बागा घाटी में, और बागा घाटी आपकी किस जिले में स्थित है ये भी क्वेश्चन आ जाता है। तो यह है फ्रेंड्स आपका लाहौल स्पीति, लाहौल स्पीति जिले में आपकी भागा घाटी स्थित है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बूढ़ा उत्सव निम्न में से किससे संबंधित है? तो फ्रेंड्स ये परशुराम, और परशुराम किससे संबंधित है? ये फ्रेंड्स रेणुका जो झील है आपकी उससे संबंधित है। ठीक है फ्रेंड्स, रेणुका झील किस जिले में है? ये है फ्रेंड्स आपकी सिरमौर में, सिरमौर में है फ्रेंड्स ये आपकी रेणुका झील, और ये सबसे बड़ी प्राकृतिक झील है जो फ्रेंड्स आपकी रेणुका झील है। अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर नाइन, बिलासपुर के नलवाड़ी उत्सव का विचार निम्न में से किससे द्वारा प्रकट किया गया? तो इसका आंसर है बिलासपुर के नलवाड़ी उत्सव का विचार निम्न में से किसके द्वारा प्रकट किया गया था? तो इसका आंसर रहेगा फ्रेंड डब्ल्यू गोल्डस्टीन। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं टेन, बैजनाथ को प्रारंभिक काल में इससे भी जाना जाता था। तो किससे जाना जाता था फ्रेंड्स? यहाँ पे ऑप्शन दिए कहलूर, पूजारिली, इनमें से कोई नहीं, ब्रह्मपुरा, तो इनमें से कोई नहीं होगा क्योंकि बैजनाथ का प्रारंभिक काल में कीर ग्राम नाम से जाना जाता है। और फ्रेंड्स क्वेश्चन ऐसे भी घुमा क्या जा आता है, बैजनाथ का पुराना नाम क्या है? कीरग्राम। और बैजनाथ का मंदिर किस शैली में बना है? तो वो बना है फ्रेंड्स आपकी नागर शैली में, आपको याद रखना है। और जो आपका बैजनाथ का शिव मंदिर है फ्रेंड्स वो किसको समर्पित है? तो वो फ्रेंड्स आपको है, आपका है शिव जी को समर्पित। ठीक है फ्रेंड्स, लिख लीजिएगा साथ साथ में। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स ग्यारह आपका, मंडी के नए शहर की स्थापना किसने की थी? तो फ्रेंड ये की थी आपकी अजवर सेन ने। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं पाँच सौ बारह, मांगू एक प्रसिद्ध चित्रकार हिमाचल प्रदेश के किस जिले से संबंध संबंधित है? तो इसका आंसर रहेगा फ्रेंड्स चंबा। अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, हिमाचल प्रदेश राज्य महिला आयोग किस वर्ष में संगठित हुआ? तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा उन्नीस सौ छियानवे में। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स फोर्टीन, निर्मंड ताम्र प्लेट किस शताब्दी के दौरान जारी की गई? तो इसका आंसर रहेगा फ्रेंड्स सातवीं शताब्दी में। अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स पंद्रह, कांगड़ा के किस शासक के शासनकाल के दौरान तेरह सौ पैंसठ ईस्वी में फिरोज शाह तुगलक ने कांगड़ा के किले को घेरा था, घेर डाला? तो इसका आंसर रहेगा रूपचंद्र के शासनकाल में। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखना है कांगड़ा के किस शासक शासक के शासनकाल के दौरान तेरह सौ पैंसठ ईस्वी में फिरोज शाह तुगलक ने कांगड़ा किले को घेर डाला? तो इसका आंसर रहेगा रूपचंद। अगला क्वेश्चन है पाँच सौ सोलह, सतारहवीं शताब्दी के दौरान नदौन का युद्ध युद्ध कहलूर के राजा भीमचंद और निम्न में से किन के बीच हुआ? जो सतारहवीं शताब्दी में शताब्दी में नदौन का युद्ध कहलूर के राजा भीमचंद और निम्न में से किस किन के बीच हुआ? तो ये हुआ था भीमचंद और मुगलों के, मुगल के बीच। ठीक है, याद रखने का। अगला क्वेश्चन है सेवनटीन, पंचायती राज प्रशिक्षण संस्थान हिमाचल प्रदेश के में किस स्थान पर स्थित है? तो इसका आंसर रहेगा फ्रेंड्स मशोबरा। मशोबरा किस जिले में है फ्रेंड्स? मैक्सिमम क्वेश्चन पूछा जाता है, ये है आपका शिमला जिले में। और फ्रेंड्स एक क्वेश्चन और भी मोस्ट इंपोर्टेंट है, भैंसों का मेला कहाँ पर मनाया जाता है? ये भी मशोबरा में मनाया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स अठारह, हिमाचल प्रदेश में राष्ट्रीय उद्यानों की कुल संख्या कितनी है? तो इसका आंसर रहेगा पांच। तो तीन फ्रेंड्स आपके कुल्लू में है, एक आपका लाहौल स्पीति में है और एक आपका सिरमौर में है। सबसे बड़ा नेशनल पार्क फ्रेंड्स आपका है ग्रेट नेशनल हिमालय पार्क, और सेक जो सबसे छोटा है वो है आपका सिरमौर में, उसका नाम है सिम्बलवाड़ा। फ्रेंड्स आपको याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स पाँच सौ उन्नीस, उन्नीस, पाँच सौ उन्नीस नहीं उन्नीस, हिमाचल प्रदेश प्रदेश कृषि उद्यान निगम लिमिटेड की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो इसका आंसर रहेगा फ्रेंड्स 1970। ठीक है फ्रेंड्स, ठीक है। तो फ्रेंड्स जल्दी बाकी आपको देखने को मिलेगी वीडियो, बाकी जो बचती हैं। तो फ्रेंड्स अभी भी आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। तो इसी वीडियो के साथ जय हिंद, जय भारत, जय जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।